बोजपरी सुपस्टार पवन सिंग अब बनारस में नहीं है और ना ही बॉस की शूटिंग कर रहे हैं क्योंकि बॉस की शूटिंग कम्पलीट हो चुकी है और अब उनका काफिला निकल चुका है राची के लिए अब आप ये जानना चाहते होंगे कि इतनी लंबी शूटिंग के बाद पवन सिंग छुटी लेकर अपने घर न जाकर राची क्या करने चलेगे तो भाई आपको बता दे कि राची अपनी आने वाली फिल्म क्रैक फाइटर की शूटिंग करने जा रहे हैं ये क्रैक फाइटर जो मूवी है जनाब वो पूरी तरह आउट एन आउट एक्शन मूवी है नाम से ही जाहिर हो रहा है कि ये फिल्म कितनी धमाकेदार होने वाली है जब नाम ही क्रैक फाइटर है तो आप समझ सकते हैं कि उसमें पवन सिंग का जल्वा किस तरह से आपको दिखेगा खेर इस म कारी हमें मिलेगी हम आपके सामने सबसे पहले लेकर हाजिर होंगी लेकिन यहां आपको हम बता दे कि क्रैक फाइटर की शूटिंग जल्द ही स्टार्ट करने की ये वज़य है क्योंकि पवन सिंग की बैक टू बैक काफी फिल्में हैं जो रुकी हुई है काफी फिल्में ऐ इसी है जिने पवन सिंग ने डेट दे रखा है इसी कारण इस फिल्म के शूटिंग पवन सिंग को जल्दी करनी पड़ रही है तो अब आप फिल्म बॉस के बाद क्रैक फाइटर की कुछ वीजुल्स देखने के लिए तैयार हो जाए बोजपुरी जिकत की होट और मस्ट साल इस दार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए